स्टूडेंट्स, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है हमारे पास, the group G is equal to the union of all right cosets of subgroup H in G. इसको हम ऐसे भी रिफ्रेज करके बोल सकते हैं, लिख सकते हैं the group G is equal to the union of all left cosets of H in G, ठीक है। मैं राइट के लिए प्रूव कर रहा हूँ, आप लोग लेफ्ट के लिए प्रूव कर सकते हो, सेम है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कि ग्रुप जी जो है that is equal to जितने भी कोसेट्स होंगे उन सब कोसेट्स का अगर आप यूनियन लोगे वो सारे के सारे किसके इक्वल आएगा, वो यूनियन ग्रुप जी के इक्वल आएगा। तो सबसे पहले हम, मैं एलिमेंट्स को कंसिडर कर रहा हूँ ग्रुप जी के। लेट ई, आइडेंटिटी तो हमेशा रहेगी ई, बाकी non identity elements E, A, B, C, April जितने भी एलिमेंट्स होंगे, ठीक है, be all the elements of group G. हमें नहीं पता कितने एलिमेंट्स हैं, हमने डॉट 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 करके लिख दिया कि इतने एलिमेंट्स हैं। नाउ अब जितने एलिमेंट्स हैं इतने कोसेट्स भी होंगे हमारे पास। So H E, H A, H B, H C, so H E, H A, H B, H C, ये सारे के सारे रिस्पेक्टिव राइट कोसेट्स होंगे सब ग्रुप एच के जी में, ठीक है। हमें प्रूव करना है जी इज इक्वल टू इन सब का यूनियन, इन सारे कोसेट्स का union. So G is equal to union of all these, all these cosets. एक बात, इस अगर हमें इन ऑर्डर टू प्रूव, अगर हमें दो सेट्स को इक्वल प्रूव करना है, आई, आई डोंट नो आप लोगों ने इसको पढ़ा है पहले कि नहीं पढ़ा है। In order to prove A is equal to B, जब भी हमें दो सेट्स को इक्वल प्रूव करना रहता है तो हम पहले इन दोनों कंटेनमेंट्स को, अगर हम ये we need to prove first A is contained in B and second B is contained in A, अगर हम इन दोनों को प्रूव कर देते हैं इसका मतलब है कि बोथ सेट्स आर इक्वल, कि ए जो है वो बी में कंटेंड हो रहा है और बी जो है वो ए में कंटेंड हो रहा है, इसका मतलब ये है कि दोनों को इक्वल होना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी रिजल्ट का यूज हम यहाँ पे करेंगे। हमें प्रूव करना है कि G is equal to this, तो पहले हम प्रूव करेंगे कि G जो है वो कंटेंट है इनके यूनियन में, और सेकंड हम प्रूव करेंगे this union is contained in group G, इसका मतलब है कि दोनों को इक्वल होना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले हम इसको प्रूव करके इसको प्रूव करेंगे। Let x belongs to, x belongs to G, हमने, हमने क्या एज्यूम किया, let x belongs to G be any element. अब हम शो करेंगे कि ये एक्स जो है वो जी में है, अब हम शो करेंगे ये एक्स जो है वो इस यूनियन में बिलोंग कर रहा है। अगर हमने ये शो कर दिया कि ये एक्स जो पहले जी में था अब इस यूनियन में बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब है कि जी जो है वो इस यूनियन में कंटेंट हो जाएगा। सो एक्स को ले लिया हमने एक एलिमेंट, तो देयरफॉर एच एक्स जो है वो एक राइट कोसेट हो जाएगा जी का, ठीक है, राइट कोसेट ऑफ एच हो जाएगा जी इन जी में, ठीक है। सिंस एच जो है, H is a subgroup of G, H जो है वो सब ग्रुप है जी का, तो जाहिर सी बात है आइडेंटिटी जो है वो सब ग्रुप में बिलोंग करती है। सो देयरफॉर ई एक्स, क्योंकि एच एक्स के एलिमेंट्स की फॉर्म क्या रहती है, एच एक्स के एलिमेंट्स की फॉर्म ये रहती है H small h x such that H is coming from capital H. तो ई जो है वो एच से आ रहा है एक्स, ठीक है, तो ई एक्स जो है वो इसका एलिमेंट हो जाएगा इस कोसेट का, और E x is nothing but x, ठीक है, so that is x belongs to H x. अगर एक्स जो है वो एच एक्स में है, इसका मतलब कि एक्स बिलोंग्स टू, अब एच एक्स क्या है, राइट कोसेट है, ठीक है, सो एक्स जो है वो H union H A union union H X union इन सब। सो एक्स जो है वो इसमें, क्योंकि एक्स जो है वो किसमें बिलोंग कर रहा है, एच एक्स में, और एक्स एक्स जो है राइट कोसेट है, और जितने भी कोसेट्स का यूनियन है वो इस तरफ है हमारा, इस तरफ है दिस, जितने भी कोसेट्स हैं उन सबका यूनियन हमने इस तरफ लिखा हुआ है। सो जितने भी कोसेट्स हैं उन सबका यूनियन हमने लेफ्ट हैंड साइड पे लिया हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि x जो है वो इन सबके यूनियन में बिलोंग कर जाएगा, क्योंकि हमें शो करना है कि x किसी एक सेट में बिलोंग कर रहा है, किसी एक कोसेट में बिलोंग कर रहा है, बस हो गया। तो इसका मतलब है कि x जो है वो लेफ्ट हैंड साइड में बिलोंग, राइट हैंड साइड में बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब है कि g जो है इसमें कंटेंट हो गया, ठीक। ये क्योंकि यूनियन में कंटेन होने के लिए किसी एक सेट में होना जरूरी है, तो हमने दिखा दी कि x किसी एक राइट कोसेट में बिलोंग, किसी एक राइट कोसेट में बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब है कि यूनियन में भी बिलोंग कर जाएगा। कन्वर्सली हम सपोज करेंगे कि let x belongs to this, तो हमें शो करना है कि x जो है वो G में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। कन्वर्सली हमें ये दिखाना है कि x जो है वो, हमने x यहाँ से लेंगे और हमें शो करना है कि x जो है वो G का मेंबर है। सो, हमने यहाँ पे लिया let x belongs to this to show that, अब हमें show x belongs to group G, this implies, अब हम x जो है वो नाउ x इन सबके यूनियन में बिलोंग कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि x किसी ना किसी एक कोसेट में तो होगा, ठीक है। हमने मान लिया कि x जो है वो एच जेड, कोई, कोई एक यहाँ पे कोई एक राइट कोसेट है एच जेड होगा, कोई ना कोई जिसमें होगा। ऑब्वियसली बात है इन सबके यूनियन में x बिलोंग कर रहा है, बीच में तो नहीं लटका रहेगा x कहीं, x किसी, किसी, किसी ना किसी एक राइट कोसेट में प्रेजेंट रहेगा। तो मान लिया हमने कि x जो है वो एच जेड में है for some z belongs to group G। तो अगर h इस एच जेड में है तो h को हम, x को हम लिख सकते हैं स्मॉल एच जेड, जहां पे h जो है वो h से आ रहा होगा। अब h जो है वो, h जो है वो subgroup H में और h जो है that is a subset of group G, तो इसका मतलब है कि h जो है वो G का मेंबर है। सिमिलरली z जो है z is a member of, z is a member of G, तो by closure property because G is a group, x जो है वो मेंबर होगा है G का। इसका मतलब है कि this, this union of all these right cosets is contained in G. Therefore by 1 and 2, by 1 and 2, this is, this was your 1 and this is your 2, we have G is equal to union of all right coset. Similarly आप इसको ऐसे भी प्रूव कर सकते हैं G is union of all the left cosets, ठीक है। तो ग्रुप G जो है that is equal to the union of all right cosets, ठीक है, and as well as union of all left cosets.